नमस्कार आप सुन रहे हैं दबॉलिवुट रेडियो और मैं हूँ आपके साथ अनुपाकाश फर्मा दोस्तों ये किस्सा हिंदी सिनमा की ट्रेजडी कुईन मीना कुमारी का है मीना कुमारी और धर्मेंदर की जोड़ी एक वक्त बड़े परदे की बेहतरीन जोड़ी थी धर्मेंदर उन दिनों इनरिश्टी में नई ही आये थे मीना उनके अंदाज से बहुत प्रभावित थी और उन्होंने धर्मेंदर के करियर को समारने में अपनी महत्रपुड मुह में काने भाई मीना कुमारी और धर्मेंदर ने साल 1964 से लेकर 1968 के बीच कई फिल्मों में एक साथ काम किया और इसी दोरान सुपरिश्टार मीना कुमारी की प्रेम कहानी भी सुर्खियों में आई मीना कुमारी और धर्मेंदर की फिल्मों के सेट से दोनों की प्यार के खबरें आए दिन सामने आने लगी बात इतनी बढ़ी कि ततकालीन राष्टपती डॉक्टर सर्वपल्ली राधा कृष्णन तक भी पहुँची अभिनेता अनुकपूर ने अपने रेडियो शो सुहाना सफरविद अनुकपूर में इस बात का सिक्र किया था उन्होंने बताया था कि मीना और धर्मेंदर के रिष्टे पर राधा कृष्णन ने मीना कुमारी से ही सवाल पूछ लिया था दरसल मीना कुमारी दिल्ली के एक सारजनी कारिक्रम में शामिल होने के लिए आई थी और इसी कारिक्रम के दोरान ततकालीन राष्टपती राधा किश्णन ने मीना कुमारी से धर्मेंदर के साथ उनके रिष्टों पर सवाल पूछा मीना कुमारी धर्मेंदर के करीब जबाईं तब उनका रिष्टा अपने पती, मशूर लेखक, नर्देशक, कमाल अम्रोही से तूटने की कागार पर था वो अपने फिल्मों में धर्मेंदर को लेने के लिए पूरूसर्स के सामने शर्ट तक रख देती थी अगर फिल्में धर्मेंदर होंगे तब ही काम करूंगे धर्मेंदर और मीना कुमारी की जोड़ी ने पूरिमा, काजल, मैं भी लड़की हूँ, फूल और पत्थर, मजली दी, बहारों की मनजिल जैसी कई लोग परी फिल्मेंगी और खोब कामिया भी हासल गी मीना कुमारी धर्मेंदर से इतनी मुहबबत करती थी कि उनसे कुछ समय भी वो दूर नहीं रह पाती थी एक बार कुछ दोस्तों के साथ दोनों पिकनिक के लिए गए थे आते वक धर्मेंदर दूसरी गाड़ी में बैठ गए जिसके बाद मीना कुमारी गाड़ी से उतर कर सड़क पर बैठ गए थी कहा जाता है कि वो बीच सड़क पर बैठ कर चिल्दाने लगी थी कि मेरा धर्म कहां है साल 1966 में आई फिल्म फूल और पत्थर काफी लोग प्री हुई थी और धर्मेंदर एक इस्टार बन चुके थे सफलता के बीच धर्मेंदर मीना कुमारी से दूर होते चले गए इधर मीना कुमारी अकेले पन का शिकार हो गई वो धरमेंदर से दूर होने का सदमा बरदाश्ट ही नहीं कर पाई और शराब में डूब गई मीना कुमारी आखरे दिनों में बीमार रहने लगी थी कहा जाता है कि धरमेंदर बीमार मीना कुमारी से कभी कभी मिलने चले आते थे लंबी बिमारी के बाद 31 मार्ट साल 1972 को मीना कुमारी ने इस दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए अलविदा कह दिया मीना कुमारी के यूँ तो कई फिल्मे हैं जो हिंदी फिल्म इंड़स्टी के लिए एक मिसाल है लेकिन पाकिजा मैं जब भी देखता हूँ तो मेरी नजरे ठहर जाती है आपको मीना कुमारी की कौनसी फिल्म सबसे ज़्यादा पसंद है कॉमेंट बॉक्स में बताईएगा सुनते रहिए तबॉलिवूट रीडियू सुनता है सारा इंडिया